दोस्तों एन्टीव पर प्रसारित हो रहा पॉपिलर शोब भावी जी घर पर हैं कई सालों से लाखों करोडों लोगों के दिलों में राज कर रहा है इस सीरियल में हर किरदार अपनी महतुपूर्ण भूमी का निभाते हुए नजर आ रहा है उन्हें से किरदार है अम्मा जी का जो अपने बेटे को बैल कहकर पुकार थी है लेकिन क्या आप जानते हैं इस सीरियल में इतनी मोटी नजर आने वाली अम्मा जी एक दाओर में बेहत खुबसूरत हुआ करती थी जी हाँ एक समय ऐसा था जब अम्मा जी मोटी नहीं बलकि फिट और खुबसूरत हुआ करती थी आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको अम्मा जी के कुछ ऐसी तस्वीरों से रूबरू करवाने वाले हैं जिससे देखने के बाद आपको अपनी ही आँखों पर विश्वास नहीं होगा तो अगर आप भी अम्मा जी के इन तस्वीरों को देखना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहेगा साथी टीव इंडस्ट्री की इस दमदार अभिनित्री के लिए विडियो को लाइक तो बनता है भाबी जी घर पर हैं सीरियल में रामकली यानी अम्मा जी का करदार निभाने वाली अभिनित्री का रियल नेम सोमा राठोड है इनका जनम 1986 में 36 गड के रायपूर शहर में हुआ यहीं उनकी स्कूल की पढ़ाई हुई अगर बात करें इस दमदार अभिनित्री के अक्टिंग करियर की तो इन्होंने अपने अक्टिंग करियर के शुरुआ 2009 में टीवी पर प्रसारिद हुआ कॉमेडी सीरियल लापता गंज से की थी इस सीरियल में नोंने मिर्चा सूती लाल का करदार निभाया था जो के कॉमिक रोल था इस सीरियल में इनोंने अपने करदार को बखू भी निभाया और लोगों को हसने पर मजबूर कर दिया लेकिन ये सीरिल महस 2014 तक ही टीवी पर प्रसारिद हुआ लेकिन इस सीरिल के तुरंत बाद ही सोमा राठोड को NTV का पॉपिलर कॉमेडी शो भाबी जी घर पर है में साहई कब नितरी के तौर पर राम के लिए यानि अपने चिल्बले ठाके लगा कर दर्शोकों का फुल एंटेटेन्मेंट कर रही है लेकिन आपको बता दे सीरिल भाबी जी घर पर है में इतनी मूटी और नटकट से दिखने वाले अभिनितरी सोमा राठोड आज इतनी मूटी नजर आती है ये अपने जवानी के दौर में उतनी खुबसूरत और श्टैलिश थी लेकिन अगर आप इनकी आज की और पहले की तस्वीरों में एक दूसरे से कंपेर करेंगे तो ये पहले की तुलना में आज काफी ज़्यादा चिल्बले और नटकट नजर आती है जैसा कि इनके तसूरों में आप देख पा रहे हैं तो दोस्तों आपको अभिनित्री सौमा राठोड किस अंदाज में सबसे ज़्यादा अच्छ लगती है अपनी राय कॉमेंट बुक्स में दे देना और टीवी से जुड़ी और वी बाते जानने के लिए हमारी चैनल को सबस्क्राइब भी कर देना